नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। तो आज मैं आपको एक ऐसी विधि बताने जा रही हूँ जिसे आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। तुलसी के एक पत्ते से आप किसी भी कुंवारी लड़की या शादीशुदा महिला को वश में कर सकते हैं। इस विधि को करने का समय दोपहर 12 से 3 के बीच में ही करने का है। ये बहुत ही सिद्ध वशीकरण है। आपको एक पत्ता लेना है तुलसी का, इस तरह का। उस तुलसी के पत्ते पर आपको उसका नाम लिखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए उस लड़की का नाम संजना है। उसके बाद में उस लड़की का 21 बार नाम लेना है और उस पत्ते को अपने मुंह में रख लेना है। उस लड़की का चेहरा आपको अपने मन में बसाए रखना है। उसके बाद में तुलसी का पत्ता मुंह से निकालना है। निकालने के बाद में आपको करना क्या है, अपनी छत पर उसे रख देना है। उसके बाद में जब ये पत्ता सूख जाएगा तो उस लड़की के दिलो दिमाग में आपके लिए प्यार भर जाएगा। वो लड़की आपके पास खुद चल कर आएगी, आपके प्यार में पूरी तरह से बेचैन हो जाएगी और हर पल आपको याद करेगी, आपके बिना एक पल भी नहीं रह पाएगी। दोस्तों, लाखों में एक शख्स ऐसा होता है जो लोगों की भलाई के लिए काम करता है, उनका अच्छा सोचता है। पैसे ठगने वाले तो आपको कई मिल जाएंगे, लेकिन सही काम करने वाले बहुत ही कम आपको मिलेंगे। लेकिन आज मैं आपको जिसके बारे में बताने जा रही हूँ वो शख्स काम में विश्वास रखते हैं और जिनसे बात करके आपको खुद ब खुद उन पर विश्वास हो जाएगा कि आप सही जगह आए हो। अब आपका प्यार आपसे दूर नहीं होगा और आपका परिवार भी आपके प्यार को पसंद करने लगेगा और शादी के लिए खुद ब खुद मान जाएगा। परिवार में कोई तनाव है तो वो भी पूरी तरह से ठीक हो जाएगा, घर में शांति होगी। मैं बात कर रही हूँ गुरुजी के बारे में। तो आप भी अगर अपनी ज़िंदगी में खुशियाँ लाना चाहते हैं तो बिना समय गंवाए एक कॉल गुरुजी को ज़रूर करें और अपनी हर समस्या का समाधान कराएं और अपनी ज़िंदगी में, घर परिवार में खुशियाँ लाएं। और कॉल पर ही आपको बताया जाएगा कि कैसे आप खुद भी अपनी ज़िंदगी से दुखों को दूर कर सकते हैं। अगर किसी को वश में करना है तो वो भी कर सकते हैं। किसी ने आपसे अपना मुंह मोड़ लिया है, व्हाट्सएप, फेसबुक हर जगह से आपको ब्लॉक कर रखा है, खुद से जुड़ने का कोई रास्ता नहीं छोड़ा, तो आप उसे कैसे वश में कर सकते हैं, ये सब आपको बताएंगे। लेकिन अगर किसी भी कारणवश आप ये नहीं कर पा रहे हैं तो ये हम आपके लिए कर देंगे और आपको सिर्फ उसकी फ़ोटो, नाम और जन्म तारीख भेजनी होगी व्हाट्सएप पर, और फिर कभी भी वो शख्स आपसे दूर नहीं जाएगा। तो यदि आप किसी भी समस्या से जूझ रहे हैं, उसका उचित हल ढूंढ रहे हैं, तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं और सीधा गुरुजी से बातचीत कर सकते हैं। गुरुजी का नंबर आपकी स्क्रीन पर दिया गया है।